हेलो दोस्तों किसे आप लोग आप सभी का सुवारे चनल में इस वीडियो के अंधर हम देखने वाले हैं इनहेरिटेंस के बारे में पिछले वीडियो में हमने देखा था तो वैसे हमारे programming languages में होता है एक child class जिसकी जो properties होती है वो आती है हमारे parent class से ठीक है मतलब वो inherit कर सकता है और child class के अंदर दे सकते है आराम से तो यह पूरा के पूरा होता है inheritance अब inheritance हमने जान लिया अब inheritance python के अंदर कैसे काम करता है वो देख लेते हैं सबसे पहले उसका syntax देख लो कि एक base class होता है जिसे हम parent class भी बोलते है वो हम बना सकते है और उसके बार हम जो derived class है जो हमारा child class बोलते हैं हम derived class को उसके अंदर हमें simply हमारे base class यानी की parent class का simply नाम लिख देना है तो समझ में यह जो बच्चा है वो actual में किसका है तो syntax समझ लिया है अब let's get coded अब यहाँ पर सबसे पहले हम class create करते है पारेंट कर ठीक है तो यहाँ पर देख सकते हो हाँ पर मैंने सारी अब यहाँ अब यहाँ अब यहाँ हो गया तो we are good to go हम देखते हैं हमारे child class को किसे बनाया तो यहाँ पर देख सकते हो हमने student करके class बनाया है और जैसे हमने syntax में देखा वैसे हमने our student class को यहाँ अब यहाँ से student हो गया हमारा child class हो ठीक है और am हम यहां पर mention करें student class के अंदर in parenthesis वो हो गया हमारा parent class इतना simple है inheritance python के अंदर actual में तो यहां पर हम क्या करेंगे सबसे पहले student class के attributes separately define करेंगे जो हमने init method को करके किया है जैसे subjects और school name डाला है पर अगर आप अच्छे तरीक से देखोगे तो मैंने यहां पर init method के अंदर name, wait, hide भी रखा है क्योंकि हां पर हमें सारी चीज़े चाहिए जो person class के अंदर है और उसे लाने का एक simple तरीका है वो है method invoking यहां पर हमें जो init method है person class के अंदर उसे invoke करना है अब कैसे करेंगे सिंपल चीज़े ही आप स्क्रीन पर ही देख सकते हो हमें हमारे class का नाम लिखना है जो कि person है फिर dot लिखना है और जो method को लाना है जैसे कि हम इनित method को लाना है तो हम यहां पर init method को लिखेंगे और फिर जो भी परामेटर से लाने है नेम वेट हाइड वह हम लाएंगे तो इसलिए हमारे इनित method के अंदर हमने नेम वेट हाइड लिखा है क्योंकि हमारे जो attribute से जो person class के अंदर है वो automatically इस line के बज़े से यहां पर भी आ जाएंगे इतना समझ में आ गया है इतना simple है इस प्रकार से इस line के बज़े से जो invoking वाला line है उस line के बज़े से पूरे के बूरे attributes यहां पर आ गया है हमारे इनित method के अंदर जो कि student का इनित method है अब सेम चीज हम कर रहे है हमारे person info method के अ उपर हमने यहां पर print लिखा था ठीक है वो print automatically यहां पर student class के person info method में आ जाएगा इसलिए आप देख सकते हो पिछले वाले print method के अंदर कि हमने self.school name लिखा था जो की person class के अंदर ही नहीं और self.subjects लिखा था जो भी person class के अंदर ही नहीं पर जब वो student class के अंदर आ जाएंग इसलिए सारे चीजों को हमने assign किया है subject को कुछ assign किया है school name को कुछ assign किया है and rest for name weight and height और यहाँ पे देख सकते हो हमने यहाँ पर crush लाइच का object नहीं बनाया है यहाँ पे हमने student class का यह object बनाया और सारे attributes लाइचे है सारे parameters लाइचे हैं हमार भी स्टोडन क्लास के अंदर थे वह भी डाल दिये और person class के अंदर यह भी डाल दिये और उसको मदद से और उसके मदद से हमने person info method को call किया है 210 जो की ID है वो pass करके तो आप output में देख सकते हो ID number 210, Hi my name is Tejas, my school name is IAS Vikran and my weight is 82 kg and height is 6.1, I study math, science, geography in my school यहां पर देखे person class को हमने touch भी नहीं किया, person class का कुछ object भी नहीं बना है, फिर भी हम सारी चीज़े यहां पर access कर पाया है, तो यह हो रहा है due to inheritance सो होप सो यहां पर सारी चीज़े आपको बहुत powerful लग रही होंगी, बहुत ही super लग रही होंगी, पर उसी के साथ हमें superman को भूलने की जर्ज़वत है, क्योंकि हमारे inheritance के अंदर ही super function दिया गया है, so it's like don't remember superman, we have super function, अब यह super function क्या होता है, कुछ नहीं सेम चीज जो करता है, वो return करता है objects को जो parent class के अंदर represented है, वो ही जो हम जिस प्रकास से invoke कर रहेते हैं, यह दूसरा तरीका है थोड़ा invoking करने का, ठीक है, अब इन दोनों में फरक्या है, हम जो पहला method यूज़ कर रहेते, person.like रहेते, और super में क्या ही difference है, तो simple difference है कि person.like जब हम लिख रहेते init या फिर कॉनसा भी method तो हाँ पर हमें self लिखने की ज़रूरत थी, यहाँ पर super के साथ हमें self लिखने की ज़रूरत नहीं है, वो हम देखते है कैसे हम करते है, यह एक recommended तरीका है जब भी हम init method को call करेंगे, क्योंकि init method के अंदर कुछ चीज़े रहती है, जो नहीं आती है properly, इसे as a python ने बोला है कि एक recommended तरीका है, init method को specially call करने के लिए, ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हो code के अंदर, सारी जीज़े सेम है हमारे child student class के अंदर, बस यहाँ पर जो हम person.init लिख रहे थे, वहाँ पर हमने super parenthesis में हमने लाल दिया है, और feed.init करके name weight और height रखा है, यहाँ पर self मैंने word यहाँ पर नहीं रखा है, क्योंकि इसके जरुवत नहीं है बहाँ पर, जब हम super को use कर रहे हैं, और जैसे यह मैंने कहा था कि recommended है, वो init method के लिए, जब init के लिए call करने के लिए, तो यहाँ पर person info के लिए हम normally person info use कर रहे है, person.person info, ठीक है? तो हमें भी पता चल जाएगा कि यहाँ आपको पसंद आ रहे हैं वीडियो, definitely comment box में लिख देना, जो भी doubts है, जो भी नहीं सीजे समझ में आ रहे हैं, या आफिर, ऐसी चीज़े हैं, जो मैं cover नहीं कर रहा हूँ, definitely comment box में लिख देना, so इतना अगर आपको समझ में आ गया ह तो we are really good to go, और हम देखते हैं आगे types of inheritance, अब आता है सबसे पहले single inheritance, जो भी अभी तक हमने देखा, वो एक single inheritance था, जहाँ पर एक parent class के properties, एक child class inherit कर रहा था, तो एक एकदम singular level पर काम हो रहा है, तो इससे हम single level inheritance कहते हैं, अब उसके आगे ही बढ़ते हैं, multiple inheritance, तो यहाँ पर जो genetics है, वो तो लही रहा है, वो पर मम्मी के genetics भी ले रहा है, क्योंकि वो दोनों का बच्चा है, ठीक है, तो वैसे ही एक जो child class है, यहाँ पर एक से जादा parent class के properties inherit कर सकते हैं, इसे हम code में देखते हैं, तो हमने student class को देख लिया था, वो एक child class था, जो person को inherit कर रहा था, person class को, वैसे हम यहाँ पर class sun मनाते हैं, और हम student class के अंदर वो sun को डाल देते हैं, मतलब यहाँ पर student class जो पहले सिफ एक ही class, एक ही parent class से properties inherit कर रहा था, वो अभी दो parent class से properties inherit करने है, person और sun, आप नीचे देख सकते है, person.init करके हमने person class के जो properties है, वो बुला लिये हैं, और multiple inheritance, अब उसे के साथ multiple के साथ आता है, multi level inheritance, अभी इसमें और भी सारी चीज़े simple है, जो बेटा होता है, उसके पापा के genetics हो ले ले लेता है, ठीक है, अब उसके पापा जो है, उनके पापा के genetics ले ले लेते हैं, तो बैसे कलिए यह कैसे, ऐसा level में चल रही है, अगर आप syntax को भी इसका तो और अच्छे से समझ में आजएगा, कि एक grandparent class बनाया है हमने, ठीक है, syntax में, फिर उसके नीचे हमने parent class बनाया है, जो parent है, obviously वो grandparent से properties हमारे genetics inherit करेंगे, और वैसे ही हमारे जो child class है, वो हमारा parent class से properties inherit करेगा, तो ultimately child के पास grandparent वाले properties है, parent वाले properties भी है, ठीक ह तो यह एक multi level inheritance हो गया, क्योंकि एक level of line में, वो inherit कर देए चीजे, इसका अगलग से code लेखने की जरुवत नहीं है, obviously, जैसे हमने student class को person को inherit करने के दखा था, वैसे हम son को भी रख सकते है, person को inherit करने के लिए, person class को inherit करने के लिए, और फिर student class है, हमारे son class को inherit करेगा, तो simple सार सारी चीजे है, अगर आप इसके try and out भी कर सकते हो, link description में है, जो भी सारी चीजे हम यहापर explain कर रहे है, उसके सारे course आपको एक article form में मिल जाएंगे, जहापर हमने, मैंने ही खुद से वो article लिखा है, तो आपको explanation के साथ वो सारी चीजे यहापर देखने को मिल जाएंगी, तो यहापर आप देख सकते हो, यहापर एक example दिया है मैंने, multi-level का, ठीक है, तो definitely check out कर सकते हो, as a concept चो लिए, तो यहापर आपने discuss कर लिया है, with that said, हम देखते है, आगे hierarchical inheritance, अब यह hierarchical inheritance, क्या होता है, एक दम simple चीज है, कि जैसे की, एक parent के बहुत सरे बच्चे हो सकते है, वैसे ही, यहापर एक parent के, एक parent class के, बहुत सरे child class हो सकते, तो अगर आप इसका syntax देखो, तो एक parent class हमने बनाया है, फिर हमने दो child class बनाया है, उसके अंदर जब एक ही parent class के वो properties ले रहे है, कितना simple है, तो जैसे हम मारा student class है न, वो person class के properties ले रहा था, तो हमने और एक class बना के अंदर है, अभी इसमें कुछ निये जाला, कि यह पूरे के पूरे combination है, जो भी हमने अभी चार टाइप्स देखे दे, उसको अगर आप randomly कैसे भी यूज करोगे, उपर नीचे, एक साथ, बहल पूरी चैसे, तो यह हमारा hybrid inheritance हो जाएगा, so with that said, हमने यहापे complete करा है, पू अचले वीडियो में, इस वीडियो के अंदर हमने inheritance के अंदर parent class को कैसे create करते वो देखा, फिर उसके अंदर child class को कैसे create करते वो देखा, और उसके अंदर कैसे invoke करते है हमारे parent class के properties, वो भी देख लिया, उसके बार हमने और एक तरीका देखा, invoking का, जो की super function के मदद से हम use क सकते है without self, ठीक है, और उसके बार हमने देखे obviously types जिसके अंदर आते है single level inheritance, multiple inheritance, multi level inheritance, और hybrid inheritance के साथ, hierarchical inheritance, हो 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 हमने बहुत सारी चीज़े cover कर लिए, आपको half, आंसे में तो आपको mastery आ गई है, definitely check करना code description box में है, और उससे practice भी कर लेना, तो we are, मतलब आपको easy चीज़े है, सारी चीज़े python के अंदर तो और easy हो जाते है, और उसी के साथ, well with that said, हम आगे देखने वाले अगले ही वीडियो के अंदर polymorphism, so ऐसे अगले वीडियो लाने के लिए और अच्छे तरीके से enjoy करने के लिए वो concept, definitely इस वीडियो को like कर देना, comment box में लिख देना, और subscribe कर देन So with that said, thanks for watching the video, मिलते है अगले ही वीडियो में सब सक लिए stay tuned, one day